स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम एक विधेयक आया है, खासी विरासत संपत्ति विधेयक, करंट इशू है, इसके बारे में जानने वाले और काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं इसके बारे में कि आपको भारत के अंदर एक अलग से एक रीति रिवाज जो इतना ज़्यादा बढ़िया रीति रिवाज जो फॉलो किया जाता है Meghalaya के अंदर। ये खासी अगर आपने सुना हो तो Meghalaya के अंदर तीन जनजातियां हैं, गारो, खासी, जयंतियाँ, वो पहाड़ियाँ भी हैं वहाँ पर इसी नाम से। तो वहाँ पर ये जो जनजातियाँ रहती हैं एक अलग कस्टम फॉलो करती हैं, वहाँ पर एक विधेयक आया है, उसके बारे में हम जानने वाले हैं। और ये जब विधेयक आया है तो काफ़ी सारी चीज़ें जो है वो बाहर निकल कर आ रही हैं। जैसे यहाँ पर आप द इंडियन एक्सप्रेस के अंदर एक न्यूज़ आई थी, उसी ने यहाँ पर एक्सप्लेन किया है और मैं वहीं से आपको समझा रहा हूँ। एक बिल पेश किया गया है, ये रेमिफिकेशन या फिर सुधार करेगा Matrilineal Meghalaya, मतलब मैट्रिलिनियल एक व्यवस्था चलती है Meghalaya में, उसको ये उसके अंदर कुछ सुधार करने वाला है या फिर कहें उसको और ज़्यादा प्रोग्रेसिव करने वाला है, अपडेट करने वाला है। क्लियर? ओके, जैसे कि मैंने कहा कि Meghalaya के अंदर ये गारो, खासी, जयंतियाँ तीन जनजातियां रहती हैं। अब इन तीन जनजातियों को देखिए, हमारे जो ये जो नॉर्थ ईस्ट साइड का जो अपना स्टेट है, यहाँ के जो राज्य हैं, वहाँ पर मेन जो चार राज्य हैं, यहाँ पर नाम भी लिखे होंगे, एक मिनट मैं बता देता हूँ, ये रहे, ये जो असम, मिजोरम, त्रिपुरा, Meghalaya, ये जो पांच चार राज्य हैं, इनके लिए सिक्स शेड्यूल के अंदर एक अलग से ऑटोनोमियस मतलब काउंसिल दे रखी है। autonomous council का मतलब होता है कि जैसे हमारे जो यहाँ पर सिटीज़ के अंदर आप देखते हो कि म्यूनसिपल कॉरपोरेशन या फिर कहीं नगर निगम नगर निगम होते हैं, गांव में पंचायत होती है, तो वहाँ पर पंचायत को कुछ अधिकार दे दिए जाते हैं कि आप गांवों में अपना काम कर लीजिए, या फिर नगर परिषद को कुछ पावर दे दी जाती है कि यहाँ पर आप काम कर लीजिए। ऐसे ही इन जनजातियों के लिए एक autonomous council दे रखी है। ये इसके पास पावर ये होती है कि ये जितनी भी जनजातियां हैं वो अपने फैसले खुद, यहाँ के कानून वो खुद बनाएंगे, भारत सरकार इसके अंदर कोई भी इंटरफेयर नहीं करती है। तो autonomous council समझ में आई, किस शेड्यूल के अंदर यहाँ पर आती हैं वो चीज़ें समझ में आई। तो autonomous council ने Meghalaya के अंदर एक अनाउंस किया है Khasi inheritance of property bill 2021, जिसका मतलब है ये क्या करेगा, ये इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करेगा प्रॉपर्टी को। किसकी प्रॉपर्टी? माता पिता की प्रॉपर्टी को किसमें इक्वल डिस्ट्रीब्यूट करेगा? siblings, जो भाई बहन है उसके अंदर, Khasi community के अंदर, जो Khasi community है उसके अंदर इक्वली डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा और प्रॉपर्टी को, माता पिता की प्रॉपर्टी को वहां के माता पिता के बच्चों में। क्लियर? तो सर क्या पहले नहीं होती थी प्रॉपर्टी डिस्ट्रीब्यूट इक्वली? नहीं, ऐसा नहीं होता था। ये जो रेमिफिकेशन कह लो या फिर जो ये बिल है वो एक बहुत पुरानी जो सभ्यता है उसके अंदर चेंज लाने वाला है। पुरानी जो सभ्यता कौन सी है? मैट्रिलिनियल जो सभ्यता है उसके अंदर ये चेंज लाने वाला है। अब मैट्रिलिनियल भी समझाता हूँ इसके अंदर होता क्या है। ये रही गारो, खासी, जयंतिया, तीन ट्राइब्स हैं। अब मैट्रिलिनियल को समझो, what is matrilineal society, matrilineal society होती क्या है। अब देखो, मैट्रिलिनियल समझने से पहले आपको दो शब्द समझने इंपॉर्टेंट है। एक है पैट्रियार्कल, एक है पैट्रियार्कल, एक है मैट्रियार्कल। मैट्रियार्कल दो शब्द पहले समझो, फिर ये समझोगे मैट्रिलिनियल क्या होती है। पैट्री पैट्रियार्कल का मतलब होता है पैतृसत्तात्मक, पैतृसत्तात्मक, और मैट्री मैट्री मैट्रियार्कल का मतलब होता है मातृसत्तात्मक, मातृसत्तात्मक। क्या मतलब होता है इसका? देखिए, हम जो भी अपने भारत के अंदर एक व्यवस्था देखते हैं, वहां पर घर के अंदर मुखिया की भूमिका कौन निभाता है? पुरुष। कि भाई फैसले कौन लेगा? पुरुष लेगा। पंचायत में कौन बैठे हुए मिलते हैं आपको? पुरुष बैठे हुए मिलते हैं। तो ये होती है मैं पैतृसत्तात्मक, यानी पुरुष की प्रधानता यहाँ पे चलती रही है। अब यहाँ पर इसको गलत वे में नहीं लेना है कि पुरुष ही प्रधान है, औरतों को दबाया जा रहा है, ऐसा नहीं है। मतलब यहाँ पर पुरुष की वैल्यू ज्यादा होती है एज कंपेयर टू वुमेन, ये पैट्रियार्कल की एक कही जाती है, ऐसी परिभाषा कही जाती है। खैर ऐसा नहीं होता, सबको इक्वली दर्जा दिया जाता है, तो मुझे गलत मत बोल देना कि ऐसा है। तो मैट्रियार्कल में क्या होता है? मैट्रियार्कल में अब सोचो, पंचायत के अंदर पुरुष बैठ रहे हैं, मैट्रियार्कल के अंदर पंचायत में महिला बैठ के फैसला ले रही है। तो ये जो दो शब्द आपको समझ में, पैट्रियार्कल और मैट्रियार्कल। पैट्रियार्कल का मतलब जहां पर पुरुष प्रधान है, मैट्रियार्कल के मतलब जहां पर महिला प्रधान है। क्लियर ये चीजें। अब जो मैट्रिलिनियल है, मैट्रिलिनियल इससे भी एक कदम आगे है, किससे? मैट्रियार्कल से। मैट्रिलिनियल के अंदर क्या होता है कि आमतौर पर जैसे हम देखते हैं, एक मैं यहां से ऐसे समझाता हूं, ये पुरुष है, मैं यहां पर मेल लिख देता हूं इसके ऊपर एम, ये महिला है, इसके ऊपर फीमेल लिख देता हूं। तो हम जैसा देखते आए हैं हमारे सोसाइटी के अंदर क्या होता है कि महिला जो है पुरुष से शादी करती है और ये महिला ट्रांसफर हो जाती है पुरुष के घर पे। <laughs> मतलब इसको ऐसे समझा रहा हूं, ऐसा कुछ गलत नहीं कह रहा हूं मैं। होता क्या है कि महिला अपना घर छोड़ के, या कहते हैं ना मायका छोड़कर अपने ससुराल में आ जाती है। ये आमतौर पर हमारे भारत में हम देखते हैं, ऐसे रीति रिवाज हम ज्यादातर यही देख रहे हैं। तो ये चीज यहां पर मैट्रिलिनियल में क्या होता है, मैट्रिलिनियल में महिला नहीं जाती कहीं पर भी, यहां पर पुरुष चला जाता है महिला के घर रहने।
यानी वो अपने ससुराल रहने जाएगा। यहाँ जो हमने आमतौर पर चीजें देखी है कि महिला अपना सरनेम बदल देती है, लेकिन मैट्रिलिनियल के अंदर पुरुष अपना सरनेम बदलेगा, यहाँ उसका नाम बदला जाएगा और वो अपनी पत्नी के घर जाके रहेगा। और यहाँ पर ज्यादा जो रूल चलेंगे या फिर कहेंगे ज्यादा जिसकी चलने वाले है वो महिला की चलेगी, महिला के घर वालों की चलेगी। महिला के घर वालों में जैसे जो इसके नाना होते हैं ना, नाना की, मामा की, इनका इंटरफेरेंस ज्यादा रहेगा एज कंपेयर टू पुरुष। या पुरुष को कहूं तो जीरो ही कंट्रीब्यूशन या फिर जीरो इंटरफेरेंस होता है यहाँ पर। तो ये होती है Matrilineal Society जिसके अंदर वंश जो है वो माता के नाम पे आगे बढ़ने वाला है। क्लियर? इतना ही नहीं है, कुछ और भी चीजें जो वो इंटरेस्टिंग है। जैसे अरे ये अकेली खासी के अंदर ही नहीं, जयंतिया, गारो, ये पूरे Meghalaya के अंदर ये मैट्रिलिनियल सिस्टम ऐसे चलाया जाता है। क्लियर? अब इसमें क्या होता है, इसमें एक इंटरेस्टिंग बात हो रहा है कि आ, हमने आमतौर पे क्या देखा है कि पुरुष, पुरुष जो है, आ, महिला, इन दोनों की शादी होती है, इन दोनों के बच्चे होते हैं, एक लड़का हुआ और एक लड़की हुई, तो यहां पर जो संपत्ति है वो लड़के के नाम चली जाती है। अरे ऐसा ही होता है ना कि बुआ को कुछ नहीं मिलता, बेटे को मिल गया, तो यहां पर लड़के को मिल जाता है, लड़की को नहीं मिलता है। आ, ये हम आमतौर पर ऐसे देखते हैं, लेकिन Meghalaya के अंदर ये बिल्कुल अलग है, बिल्कुल अलग है। अगर शादी हुई यहाँ पर महिला महिला, इनका लड़का और इनकी लड़की, दो बच्चे हुए, तो संपत्ति जाएगी लड़की के पास। क्लियर? अभी आ रहा हूं कि सर ये तो पुरुष के साथ नाइंसाफी हुई, उनका क्या होगा, अभी आ रहा हूं उस चीज के ऊपर भी मैं कवर करूंगा। इसको पहले समझ लो कि यहां पर जो संपत्ति है वो लड़की के पास चली जाएगी। अब एक और इंटरेस्टिंग चीज क्या है, अगर सपोज दोनों लड़की हुई, दोनों लड़की हुई तो किसके पास जाएगी, ये काफी इंटरेस्टिंग है। तो दोनों लड़की हुई तो इसमें जो संपत्ति है वो छोटी लड़की के पास जाएगी, बड़ी लड़की को कुछ नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि ये जो सोच आप देखो ना, तो इनका कहना ये है कि अगर हम छोटी के नाम संपत्ति करते हैं तो वो तुलना-, तुलनात्मक रूप से ज्यादा दिन तक जीवित रहेगी, किससे, बड़ी लड़की से, और वो अपने परिवार का अच्छे से ख्याल रख पाएगी ज्यादा टाइम तक। अगर बड़ी लड़की को दे दिया तो वो छोटी का ध्यान रखना बंद कर देगी, तो इसलिए छोटी लड़की को संपत्ति यहां पर दे दी जाती है। और इस छोटी लड़की को संपत्ति देना ही खोतडू कहलाता है। खोतडू, शायद मैंने इसको सही से प्रोनाउंशिएट किया हो। अब ये हो गया, यहाँ पर संपत्ति किसके नाम चली जाती है, लड़की के नाम चली जाती है। क्या सर लड़के को कुछ नहीं मिलता, या जो पति है, जो ये इस महिला का पति है, ये क्या होगा भाई? देखो यहाँ पर होता क्या है कि जो संपत्ति जो है वो तो लड़की के नाम गई, लेकिन एक पुरुष जिसने मेहनत करके अपना घर बनाया, वहां पर ये वाला कानून मैट्रिलिनियल जो कानून है वो काम नहीं करता। वो अब उस पुरुष के समझ पे या फिर उसकी जो इच्छा होगी उसके ऊपर डिपेंड करता है कि अगर इस पुरुष ने अपनी मेहनत से आ, कोई घर बनवा लिया और घर बनवाने के बाद इस पुरुष ने वो घर या फिर जो संपत्ति इसने इकट्ठा की वो उसके दो लड़का लड़की हैं, वो जिस मर्जी को चाहे उसको दे सकता है। ये पुरुष के पास पावर होती है, उसके ऊपर मैट्रिलिनियल का कानून नहीं चलता है। वो अपनी मेहनत से जो इसने किया है वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करे, करे तो करे, ना करे तो ना करे, ये चीज होती है। लेकिन जो महिला का चलता आ रहा है वो तो भैया लड़की में ही जाएगा। और इस लड़की को मतलब जो छोटी बच्ची है उसके नाम कोई प्रॉपर्टी हो गई, अगर कल को उसे अपनी कोई प्रॉपर्टी बेचनी पड़ेगी तो वो ऐसे नहीं जाएगी, उसे अपने माँ के जो भाई हैं यानी मैटरनल अंकल यानी कि मामा, उससे पूछना पड़ेगा, तब जाके वो प्रॉपर्टी सेल करेगी। और देखिए कितना बढ़िया सिस्टम है ये। यहाँ पर आप इनकी आ, ये यहाँ पर एक मिनट एक मिनट, ये क्या हो गया, चल गया चल गया। अरे ये चीजें ना टेक्निकल प्रॉब्लम होती हैं कभी कभी आ जाती हैं। अच्छा अच्छा हो गया, हाँ ये रही। हाँ, अगर आप यहाँ पर डिसीजन मेकर्स में Meghalaya में औरतों का, महिलाओं का अगर योगदान देखें तो बहुत बढ़िया आंकड़े हैं आपके सामने कि 84% महिलाएं जो हैं वो मैरिड वुमेन जो है वो खुद फैसला लेती हैं अपनी हेल्थ केयर से रिलेटेड कि क्या करना है अपनी हेल्थ से रिलेटेड, उनके पास इतनी पावर होती है। 87% जो महिलाएं हैं, शादीशुदा जो महिलाएं हैं, वो खुद डिसाइड करती हैं किस रिलेटिव से मिलना और किस किस रिलेटिव से नहीं मिलना है। 48% महिलाएं हैं Meghalaya के अंदर जो ये डिसाइड करती हैं कि पैसे को कैसे यूज करना है। 54% महिलाएं ऐसी हैं मैरिड जो Meghalaya में है जिनके पास खुद का एक सेविंग अकाउंट है जो अपने लिए वो यूज कर सकती हैं। 43% महिलाएं उनके पास खुद की जमीन है या फिर जॉइंट उनकी जमीन है, मतलब महिला होगी, महिला के जो मामा हो गए इनसे रिलेटेड जो उनके पास जमीन होगी, या फिफ्ट और 57% महिलाएं ऐसी हैं जिनके पास खुद का घर है या जॉइंट उनका खुद का घर है। क्लियर हुआ? तो ये काफी बढ़िया आंकड़े हैं। जो ट्राइब जो यानी जो जनजाति हैं, आप देखिए कितना बढ़िया इन्होंने वुमन एम्पावरमेंट को आगे बढ़ा रखा है। इतनी बढ़िया प्रोग्रेसिव सोच के साथ ये आगे बढ़ रहे हैं कि महिलाओं को इतना ज्यादा योगदान दे रखा है काम के अंदर। वहां पर महिलाएं जब ये मैट्रिलिनियल की जो चल रही है, Meghalaya ही इकलौता है जहां पर मैट्रिलिनियल की ऐसी सुविधा चल रही है। अब ये वाली जो चीज मैंने आप लोगों को बता दी है कि है क्या, तो सर ये पढ़ा क्यों रहे हो, इसके अंदर अब ये बिल क्या है, तो बिल क्या है मैं आप लोगों को बता देता हूं। एक मिनट, कहाँ गया, अरे प्रोविजंस थे, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, प्रोविजंस कहाँ गए, एक मिनट, कहाँ गया यार, यहाँ ये रहा। हाँ, अब ये जो बिल आया है इसके अंदर क्या होगा, इस बिल के अंदर जो माता-पिता की जो संपत्ति है अब वो बराबरी हिस्सों में बटेगी मेल और फीमेल के अंदर। तो ये एक तरीके का समझ सकते हो कि प्रोग्रेसिव थॉट है, इसको और ज्यादा अपडेट किया जा रहा है, कुछ घटाया नहीं जा रहा और इसका कोई विरोध भी नहीं कर रहा है। तो ये चीज होगी। और इसको करेगा कौन, इसको करेगी Khasi hills autonomous district council. ये चीज करने, ये करने वाले हैं, इन्होंने ये बिल पेश किया है। और ये आपको पता होना चाहिए कि हमारे, अ, सिक्स शेड्यूल के अंदर ये चीजें आती हैं, जहां पर ये पावर दी गई हैं। शेड्यूल्स क्या होते हैं, ऑटोनोमियस क्या होते हैं, ये ऑलरेडी मैं एक अपनी वीडियो के अंदर करवा चुका हूँ। अ, जो शेड्यूल्स हैं उनके ऊपर तो मैं ऑलरेडी वीडियो कर चुका हूँ कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर, तो आप जाकर वो वीडियो देख सकते हो। तो बस आज के लिए इतना ही था, काफ़ी इंटरेस्टिंग था, मुझे लगा कि आप लोगों के साथ चीज़ें डिस्कस की जाएंगी, तो मैं आप लोगों के साथ ये वीडियो लेकर आ गया। तो अगर ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करिए, और ये जितना भी आपको देखने को मिला है आपको एक पीडीएफ के थ्रू मिल जाएगा, आपको लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है। जाकर आप टेलीग्राम का एक लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, फेसबुक का लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उनको ज्वाइन करिए, आपको वहाँ पर ये पीडीएफ मिल जाएगी। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thank you for watching this video, और लाइक करिए वीडियो को, शेयर करिए चैनल को भी और वीडियो को भी। Thank you.